हाल ही में Papua New Guinea के उत्तरी पश्चिमी पर्वतीय प्रांत एंगा में माउंट मोंगालो पहाड़ का एक हिस्सा भूस्खलन में सुबह के समय ढह गया जब लोग अपने घरों में सोए हुए थे। इस प्राकृतिक आपदा के कारण लगभग 2000 लोगों की मलबे में दबने से मृत्यु हो गई। भूस्खलन प्रभावित क्षेत्र में राहत एवं बचाव कार्य जारी है और विश्व के कई देशों ने Papua New Guinea के लिए मदद की घोषणा की है। इसी क्रम में भारत सरकार की तरफ से भी एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की मदद की घोषणा की गई है। आइए देखते हैं भूस्खलन और इसका कारण तथा Papua New Guinea में जो घटना घटित हुई है इसके पीछे का भी कारण देखेंगे। इसके साथ साथ Papua New Guinea के भूगोल के बारे में भी हम आप देखने वाले हैं। भूस्खलन एक भूवैज्ञानिक घटना है जिसमें पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण प्रभाव से शैलें, मृदा तथा मलबे के एक बड़े हिस्से का अचानक एवं तीव्र गति से ढलान पर नीचे की ओर खसकना शामिल होता है। अगर भूस्खलन के कारण की बात की जाती है तो प्राकृतिक कारण के अंतर्गत हमको आपको भूकंप, ज्वालामुखी विस्फोट, भारी वर्षा तथा पहाड़ी ढलानों पर मृदा और शैलों का क्षरण देखने को मिलता है। इसके अतिरिक्त अगर हम आप मानवजनित कारणों की बात करते हैं तो पहाड़ी ढलानों पर वनोन्मूलन, जब जंगलों को काट दिया जाता है पहाड़ी ढलानों पर, एक प्रमुख कारण। फिर उसके साथ साथ अति पशुचारण, जब पशुओं की चराई की जाती है तो घासों में कमी होती है। फिर उसके साथ साथ पहाड़ी ढलानों में खनन, हमको आपको जब खनन की क्रिया करते हैं तब भी हमको आपको भूस्खलन क्रिया देखने को मिलती है। जलवायु परिवर्तन, ये जो आपको सब देखने को मिल रहा है, काफ़ी चर्चा में रहता है, किसी भी घटना के पीछे ये आपको देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर वर्षा से संबंधित है, किसी भाग में वर्षा ज़्यादा हो रही है जलवायु परिवर्तन के कारण, किसी भाग में कम हो रही है, कहीं पर बहुत आप देखोगे औसत वर्षा होने लगी है। इस तरह की जो घटनाएं घटित हो रही हैं इसके कारण भी हमको आपको भूस्खलन की क्रिया देखने को मिलती है। Papua New Guinea में भूस्खलन के कारण की जब बात होती है तो ये विश्व में भूस्खलन संभावित और प्रभावित क्षेत्रों में या देशों में प्रमुख रूप से हमको आपको देखने को मिलता है। इसके निम्नलिखित कारण हैं जिनको हम आप वन बाय वन स्टडी करने चल रहे हैं। पहला है भारी वर्षा। इस क्षेत्र में प्रतिदिन शाम को संवहनीय वर्षा होती है क्योंकि यह क्षेत्र जो है ये भूमध्य रेखा के दक्षिण में है और भूमध्य रेखा के दक्षिण में होने के कारण इसका ज़्यादातर जो भाग है या ज़्यादातर जो पार्ट है वो प्रतिदिन शाम के समय संवहनीय वर्षा प्राप्त करता है। भूमध्य रेखीय क्षेत्र में दिन का तापमान अधिक होता है और यहाँ पर क्या है, वाष्पीकरण होता है समुद्री भागों में, और शाम होते होते यहाँ पर संघनन शुरू होता है, बादल बनते हैं या फॉर्म होते हैं और बारिश हो जाती है। तो यहाँ पर भारी वर्षा जो है वो भूस्खलन का एक प्रमुख कारण बन जाती है। फिर उसके बाद हम आते हैं भूकंप की बात करते हैं। Papua New Guinea New Guinea द्वीप पर अवस्थित है और ये तीन प्लेटों के ट्राई जंक्शन का हमको आपको क्षेत्र देखने को मिलता है। ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र देखते हैं, दक्षिण में देखेंगे तो ऑस्ट्रेलियाई प्लेट है, उत्तर पूर्व में प्रशांत प्लेट है, दोनों प्रमुख प्लेट है। फिर उसके बाद उत्तर पश्चिम में हमको आपको एक माइनर या गौण प्लेट कैरोलिन प्लेट देखने को मिलती है। जब इन तीनों प्लेट में या किसी दो प्लेट में गति होती है, आपस में टकराती हैं, तो यहाँ पर भूकंप की घटनाएं घटित होती हैं, जिसके कारण से हमको आपको यहाँ पर भूस्खलन क्रिया देखने को मिलती है। लास्ट में हम आप देखते हैं मानवजनित कारण है। Papua New Guinea के पश्चिमी एवं उत्तरी पश्चिमी भाग में बड़े पैमाने पर पहाड़ी ढलानों पर सोने एवं तांबे के खनन के लिए यहाँ पर खनन प्राप्ति के लिए, खनिज के लिए खनन किया जाता है, जिसके कारण से हमको आपको यहाँ पर भूस्खलन की क्रिया देखने को मिलती है। आइए एक नज़र डालते हैं न्यूगिनी द्वीप पर। न्यूगिनी द्वीप अगर आप देखेंगे तो ये दक्षिणी प्रशांत महासागर में अवस्थित एक द्वीप है, जिसका शेप या आकृति हमको आपको एक चिड़िया या कंगारू की तरह नजर आती है और यह विश्व में दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड के बाद तथा प्रशांत महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है। इस द्वीप की विशेषता यह है कि यह दो महाद्वीपों में विस्तृत है, तो इसकी वजह से इसको ट्रांस कॉन्टिनेंटल या ट्रांस महाद्वीपीय द्वीप भी बोला जाता है। इसका जो पूर्वी भाग है, जिसको हम आप Papua New Guinea के नाम से जानते हैं, जहाँ पर भूस्खलन हुआ है, यह एक स्वतंत्र देश है जिसकी कैपिटल पोर्ट मोरेस्बी है। और इसका जो पश्चिमी भाग है, जिसको वेस्टर्न पापुआ के नाम से या पश्चिमी पापुआ के नाम से जाना जाता है, ये एशियाई देश इंडोनेशिया का हिस्सा है। तो ये राजनीतिक रूप से ये वाला पार्ट जो है वो एशिया का भाग है, लेकिन भौतिक रूप से ये ओसेनिया या ऑस्ट्रेलिया के अंतर्गत हमको आपको देखने को मिलता है। तो ये जो द्वीप है, अगर कभी आपसे पूछा जाए कि विश्व में ऐसा कौन सा द्वीप है जो दो महाद्वीपों में विस्तृत है, तो आप बता सकते हैं कि यह द्वीप ओसेनिया और एशिया दोनों महाद्वीपों में विस्तृत है। और इसकी जो सर्वोच्च चोटी है माउंट पुनकजाया, जो इसके पश्चिमी भाग में या वेस्टर्न पापुआ में इंडोनेशिया वाले भाग में देखने को मिलती है, वो ओसेनिया महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी भी है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, आप एटलस में भी देख सकते हैं। आइए Papua New Guinea के बारे में देखते हैं। Papua New Guinea जो पूर्वी भाग वाला पार्ट है ये Papua New Guinea का है। इसकी जो कैपिटल हमको आपको देखने को मिलती है पोर्ट मोरेस्बी है। और जनसंख्या की बात करें तो यहाँ की जनसंख्या लगभग एक करोड़ से अधिक हमको आपको जनसंख्या देखने को मिलती है। प्रमुख पर्वत श्रेणियां यहाँ पर न्यूगिनी उच्च भूमि, ओवेन श्रेणी हैं तथा यहाँ की जो सर्वोच्च चोटी है माउंट विल्हम, जो बिस्मार्क श्रेणी में हमको आपको देखने को मिलती है। प्रमुख नदियां यहाँ पर फ्लाई तथा सेपिक हैं। एवं झीलों की बात करें तो मुरे झील, कुतुबू झील एवं चामरी झील है। मुरे यहाँ की सबसे बड़ी हमको आपको झील देखने को मिलती है। और यहाँ पर इसके उत्तरी, मध्य एवं पश्चिमी भाग में हमको आपको भूमध्य रेखीय वर्षावन पाए जाते हैं, जो अमेजॉन तथा कांगो बेसिन के बाद विश्व में तीसरे सबसे बड़े वर्षावन हैं। और यहाँ की जो ट्राइब्स की बात करते हैं, जनजाति की बात करते हैं, तो यहाँ के जो लोग हैं इनको पापुअन्स या पाप पापुअन्स के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर कृषि जो है आज भी पुराने तौर तरीके से की जाती है, जिसको हम आदिम निर्वाह जीवन कृषि या स्थानांतरण कृषि बोलते हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन या काटो और जलाओ कृषि बोलते हैं, क्योंकि आदिवासी समूह ज़्यादातर पहाड़ी ढलानों पर या जंगलों को काटकर ये क्या करते हैं, कृषि करने का कार्य करते हैं। अगर यहाँ पर खनिज की बात की जाए तो तांबा, सोना, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस यहाँ के प्रमुख खनिज हैं। और भाषाई विविधता, यहाँ का जो सबसे इंटरेस्टिंग आपको पार्ट मिलेगा देखने को इस देश का, यहाँ की भाषाई विविधता है। इस देश में लगभग 800 से अधिक बोलियां बोली जाती हैं या भाषाएं बोली जाती हैं, जो विश्व में सर्वाधिक हैं। और यहाँ की जो प्रमुख समस्या है या सामाजिक समस्या है, जनजातियों का आपस में हिंसक संघर्ष है, क्योंकि एक जनजाति दूसरे जनजाति के ऊपर हमला करके या उनके कबीले पे हमला करके उनके घरों को जलाना, उनको जान से मारना इस देश की प्रमुख समस्या है जिससे ये जूझ रहा है। तो ये था Papua New Guinea का पार्ट। इसी तरह का हमको आपको जो भी देश का पार्ट या किसी पहाड़, पर्वत, नदी का जो भी भूगोल संबंधित हमको आपको भाग मिलेगा, जो न्यूज़ में आएगा किसी न किसी घटना के कारण, हम आप इसी तरह वीडियो के माध्यम से उनके बारे में देखने का कार्य जारी रखेंगे। सभी को थैंक यू.